हेलो, मैं हूं रश्मि, Nagpur News Bulletin में आपका स्वागत है। नजर डालते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Nagpur मुंबई हाईवे, Nagpur गोवा हाईवे के बाद अब Nagpur हैदराबाद हाईवे भी बनने की उम्मीद है। सेंट्रल मिनिस्टर नितिन गडकरी ने बुधवार 26 अक्टूबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि यह हाईवे 8 लेन का होगा, जिसके बाद Nagpur से हैदराबाद पहुंचने में सिर्फ साढ़े तीन घंटे लगेंगे। अभी फिलहाल हैदराबाद जाने के लिए 8 घंटों से ज़्यादा का समय लगता है। Nagpur से कई लोग हैदराबाद का सफ़र कार, बस से करते हैं। प्राइवेट और स्टेट ट्रांसपोर्ट की बसेस भी हैदराबाद के लिए रोजाना चलती है। यह हाईवे अगर 8 लेन का बनता है तो निश्चित ही इसका फायदा लोगों को होगा। करीब 2 साल के बाद विधानसभा के विंटर सेशन की तैयारियां Nagpur में शुरू हो चुकी है। इस बार विंटर सेशन का खर्च पहले की तुलना में 30 से 40% ज्यादा होने की जानकारी सामने आ रही है। खर्च का प्लान पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की ओर से तैयार किया जा रहा है। कोविड के कारण 2020 और 21 को Nagpur का विंटर सेशन नहीं हुआ था। कोविड के कारण सभी सेशन मुंबई में हुए थे। इस बार अनुमान है कि 2 हफ्तों का Nagpur का सेशन रह सकता है। विधान भवन, रवि भवन, नाग भवन, आमदार निवास और 160 रूम्स को दुरुस्त किया जा रहा है। अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार विधान भवन पर 60 से 70 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। 19 दिसंबर से विंटर सेशन Nagpur में शुरू होगा। Nagpur में फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंट की ओर से शहर के अलग-अलग जगहों से करीब 200 सैंपल कलेक्ट किए गए थे, लेकिन सैंपल रिपोर्ट के नहीं आने की वजह से किसी भी तरह की कोई भी कार्रवाई दुकानदारों पर नहीं की गई है। जानकारी के अनुसार दिवाली से पहले खोआ, मिठाई, तेल, घी, बेसन के अलावा और कुछ चीज़ों का सैंपल कलेक्ट किया गया था, लेकिन अब जब रिपोर्ट ही 15 दिनों के बाद आएगी तो कार्रवाई की उम्मीद भी नहीं कर सकते। फूड डिपार्टमेंट की ओर से दिवाली से कुछ दिन पहले ही सैंपल कलेक्ट किए जाते हैं, जबकि अगर कार्रवाई करनी है तो दिवाली से कम से कम 15 दिन पहले सैंपल कलेक्ट करने शुरू होने चाहिए। अधिकारी और कर्मचारी जानबूझकर सैंपल दिवाली से कुछ दिन पहले कलेक्ट करते हैं ताकि दिवाली के बाद जब सैंपल आए तो सभी को क्लीन चिट दे सके। हर साल सैंपल रिपोर्ट को लेकर और कार्रवाई को लेकर यही प्रॉब्लम फूड डिपार्टमेंट में सामने आती है। राज्य सरकार ने दिवाली से पहले किसानों को बारिश में फसलों के खराब होने का कॉम्पनसेशन देने की घोषणा की थी, लेकिन दिवाली खत्म होने के बाद भी Nagpur जिले के कई किसानों के बैंक अकाउंट में पैसा नहीं आने की जानकारी सामने आई है। सीएम शिंदे ने सेंट्रल क्राइटेरिया से दुगुनी मदद देने के लिए 3 हेक्टेयर जमीन की मर्यादा से मदद देने की घोषणा की थी। मुंबई में मानसून सेशन के दौरान 15 सितंबर तक किसानों को मदद देने की घोषणा की थी। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने दो लाख सड़सठ हजार बयानवे किसानों और दो लाख बयालीस हजार आठ सौ ग्यारह हेक्टेयर के फसल के नुकसान और इसके लिए तीन सौ उनतालीस करोड़ अड़सठ लाख तिरपन हजार की जरूरत होने का प्रस्ताव स्टेट गवर्नमेंट को भेजा था। गवर्नमेंट ने इसको मंजूरी भी दी और एक महीने पहले ही फंड भी पहुंचाया। कलेक्टर के पास से तहसील स्तर पर भेजा गया, लेकिन Nagpur के अधिकारियों और कर्मचारियों की लापरवाही के कारण कई किसानों को दिवाली के बाद भी मुआवजा नहीं मिल पाया।
शहर में आपने देखा होगा कि कई लोग अपने घर के प्रोग्राम्स में सड़क पर मंडप लगाकर सड़क को बंद कर देते हैं। शहर में कई धार्मिक प्रोग्राम्स में भी ज़्यादातर ऐसा दिखाई देता है, जिसके कारण नागरिकों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन अब Nagpur म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के एनडीएस ऐसे लोगों पर कार्रवाई कर रहा है। सड़क पर मंडप लगवाने वाले ऐसे आठ लोगों से बुधवार छब्बीस अक्टूबर को आठ हज़ार रुपये का फाइन वसूला गया। शहर में एनडीएस की टीम लगातार कार्रवाई कर रही है। वीडियो के प्रोड्यूसर है विक्रांत शांडिल्य। इस न्यूज स्क्रिप्ट को आपके लिए लिखा है शमानंद तायड़े ने और मेरे साथ कैमरा के पीछे है अनुराग राउत। फिलहाल इतना ही, कल फिर मिलेंगे नई बुलेटिन के साथ। तब तक देखते रहिए Nation Next.
Nation Next, news hub for new India.